नमस्कार, कक्षा 9वीं गणित प्रश्न बैंक के हल में आज हम पढ़ेंगे अध्याय 11 रचनाएँ। इस चैप्टर से 4 अंक का केवल एक प्रश्न पूछा जाना है। तो दी हुई किरण से प्रारंभिक बिंदु पर 90 अंश के कोण की रचना कीजिए और कारण सहित रचना की पुष्टि कीजिए। पहला प्रश्न है। तो एक किरण हमें दी हुई है, एक किरण हम ले लेते हैं, यहाँ पर ओ और ये ए बिंदु ले लेते हैं। यहाँ पर बिंदु ओ पर हमें 90 अंश के कोण की रचना करनी है, तो ओ को हम बाईं ओर बढ़ा लेते हैं और बिंदु ओ को केंद्र मानकर एक लघु चाप इस तरह से प्रकार की सहायता से खींच देते हैं। अब हमें पर बिंदु कौन-कौन से प्राप्त हुए? बिंदु P और बिंदु Q प्राप्त हो गए हैं। बिंदु P पर हम इस चाप के आधे से अधिक प्रकार फैलाकर इस तरह से ऊपर चाप का, काटते हैं और बिंदु Q पर उतने ही माप का चाप फिर ये Q पर रखकर इस तरह से काटते हैं और इन दोनों को मिला देते हैं। इस तरह से यह जो किरण ओ आर जो बढ़ती है यह 90 अंश का कोण निर्मित करती है। इस तरह से हमें प्रकार की सहायता से ही यह कार्य को करना है। अब लेते हैं दूसरा नंबर। दी हुई एक दी हुई किरण के प्रारंभिक बिंदु पर 45 अंश के कोण की रचना कीजिए और कारण सहित रचना की पुष्टि कीजिए। तो देखिए हमने 90 अंश का कोण तो बनाया है, अब इसी पर हम यदि 45 अंश का कोण इसी के बाद की प्रोसेस में बता देता हूं कि 45 अंश का कोण यदि हमें बनाना है यानी इस 90 अंश वाले भाग का अर्धक करना है, तो हमें यहां पर देखिए एक बिंदु हम ले लेते हैं ये Q और एक बिंदु हम यहां ले लेते हैं जो यहां अर्धक हो चुका है। इस बिंदु को हम नाम दे देते हैं S। Q और S का अर्धक हम कैसे लेंगे? Q पर आधे से अधिक प्रकार फैलाकर ये चाप हमने Q से लिया और उतना ही प्रकार रखकर S पर रखा नोक को और ये दूसरा चाप लिया। इन दोनों को मिलाते हुए एक किरण ये देखिए OT हम खींच देते हैं। एक किरण हमने क्या खींच दिया? OT, जो कि कोण टी ओ ए बराबर 45 अंश हमें देती है। इसी प्रकार कोण आर ओ टी भी क्या होगा? कोण आर ओ टी भी 45 अंश होगा। इस तरह से हम 45 अंश के कोण की रचना करते हैं। अब लेते हैं हम तीसरा प्रश्न, इसी प्रकार है। निम्न मापों के कोणों की रचना कीजिए, 30 अंश, साढ़े बाईस अंश और 15 अंश। चलिए करते हैं।
30 अंश के कोण की रचना के लिए हमें सबसे पहले एक किरण इस तरह से ओ ए खींच देना है। ओ ए किरण हमने खींच दिया और यहाँ पर बिंदु ओ को केंद्र मानकर एक लघु चाप इस तरह से ले लेते हैं। तो हमें यहाँ पर कौन मिलता है? बिंदु P मिलता है, पहला कटान बिंदु। अब उसी चाप को कम ज़्यादा किए बिना नोक को प्रकार की नोक को बिंदु P पर रखते हुए एक और चाप इस तरह से काट देते हैं। तो हमें कटान बिंदु कौन सा मिल जाता है? Q मिल जाता है। तो ओ क्यू को मिलाते हुए यदि हम इसे आगे बढ़ाते हैं तो हम पाते हैं कि यहाँ पर हमें कितने अंश का कोण मिल रहा है? तो हमें यहाँ पर मिल रहा है, ये देखिए बिंदु बी तक बढ़ाया, ओ बी किरण खींच दिया तो कोण बी ओ ए, कोण बी ओ ए बराबर 60 अंश हमें प्राप्त हो जाता है। बी ओ ए कितना प्राप्त होता है? 60 अंश। चलिए अब हम देख लेते हैं कि 60 अंश के कोण का यदि हम अर्धक करेंगे तो 30 अंश का कोण प्राप्त होगा। अच्छा, 60 अंश का कोण क्यों प्राप्त हो रहा है? क्योंकि ओपी की दूरी उतनी ही है जितनी OQ की दूरी है और उतनी है जितनी PQ की दूरी है। क्योंकि इनको यदि हम एक त्रिभुज का रूप दे दें तो यह एक समबाहु त्रिभुज बनता है और समबाहु त्रिभुज का प्रत्येक कोण 60 अंश का होता है, इसलिए यह कोण भी 60 अंश का है। यदि हम इसका अर्धक करते हैं तो हमें 30 अंश का कोण कैसे प्राप्त होता है? देखिए, प्रकार की नोक को हम बिंदु P पर रखते हैं और आधे से ज्यादा प्रकार फैलाकर PQ के आधे से अधिक प्रकार फैलाकर एक चाप ऊपर दिया, फिर बिंदु Q पर उसी चाप को कम ज्यादा किए बिना बिंदु Q पर नोक रखकर यहाँ पर ये पेंसिल की नोक से ये काट दिया, ये कटान बिंदु हमें प्राप्त हुआ। इस कटान बिंदु से होते हुए O से एक किरण हम खींच देंगे, यह किरण हम OC नाम दे देते हैं। OC किरण हमने जो खींचा वो वास्तव में 60 अंश के कोण को दो बराबर भागों में बांट देगी, 30-30 अंश के दो कोण हमें प्राप्त होंगे। तो हम देख लेते हैं कि कोण AOC, कोण AOC कितने अंश का प्राप्त हुआ? 30 अंश का प्राप्त हुआ। इसी प्रकार हम 45 अंश के कोण का अर्धक करके साढ़े बाईस अंश का कोण बना सकते हैं और 30 अंश के कोण का अर्धक करके 15 अंश का कोण बना सकते हैं। फिर प्रश्न नंबर चार है, निम्न कोणों की रचना कीजिए और चांदे द्वारा माप कर पुष्टि कीजिए। अब हमें 75 अंश के कोण की रचना करना है, 105 अंश के कोण की रचना करना है और 135 अंश के कोण की रचना करना। तो 75 अंश की रचना के लिए हमें सर्वप्रथम एक किरण OA लेना है। तो चलिए सबसे पहले हम एक किरण OA ले लेते हैं। ये हो गया हमारा बिंदु O और ये हो गया A। यहाँ पर हम बिंदु O को केंद्र मानकर कुछ त्रिज्या लेकर एक चाप इस तरह से खींच देंगे और उसी लंबाई को कम ज्यादा किए बिना यहाँ पर हमें जो बिंदु P प्राप्त हुआ है, इस P से पहला चाप और दूसरा चाप काट देते हैं।
तो देखिए हमें यहाँ पर बिंदु ओ से दो चाप प्राप्त हुए हैं। पहला चाप देखिए P है, यहाँ पर पहला चाप को हम Q नाम दे देते हैं, दूसरे चाप को हम R नाम दे देते हैं। Q और R का जब हम अर्धक करेंगे, पहला चाप 60 अंश प्रदर्शित कर रहा है और दूसरा चाप 120 अंश प्रदर्शित कर रहा है। जब हम इन दोनों का अर्धक किरण खींचेंगे तो वो 90 से होकर जाएगी। तो चलिए हम Q पर आधे से अधिक प्रकार फैलाकर इस चाप के आधे से अधिक और ये ऊपर चाप लिया और फिर R पर रखा उसी बिंदु को, फिर ये दे ले लिया सेकंड चाप, और इन दोनों को मिलाते हुए एक किरण OB खींच देंगे। यह किरण कितने अंश का कोण निर्मित कर रही है? यह किरण 90 अंश का कोण निर्मित कर रही है, क्योंकि 60 और 120 के बीच में कितने अंश का कोण हो गया? 90 अंश का कोण हो। ये बिंदु हो गया S। बिंदु Q और S के यदि हम बीच का अर्धक लेंगे तो वो 75 अंश का कोण निर्मित करेगा। तो बिंदु Q पर प्रकार की नोक रखकर यदि पहला चाप लेंगे और S पर प्रकार की नोक रखकर ये दूसरा चाप काट देंगे, दोनों को मिलाते हुए एक किरण खींचेंगे, ये किरण हो जाएगी OC। कौन सी किरण हो जाएगी? OC। तो कोण COA बराबर 75 अंश हमें प्राप्त होगा। COA बराबर 75 अंश प्राप्त होगा। इसी प्रकार हम 105 अंश और 135 अंश के कोण को प्राप्त कर लेंगे। अब लेते हैं पांचवें नंबर का प्रश्न। पांचवें नंबर का प्रश्न है, पांच सेंटीमीटर भुजा वाले एक समबाहु त्रिभुज की रचना कीजिए और कारण सहित रचना लिखिए। तो चलिए शुरू करते हैं। पांच सेंटीमीटर भुजा वाले हम समबाहु त्रिभुज की रचना करने जा रहे हैं। तो सबसे पहले हम क्या लेंगे, एक किरण ले लेते हैं। चलिए एक किरण ले लिया, O A O A O A किरण पर पांच सेंटीमीटर त्रिज्या लेकर, केंद्र ओ मानते हुए पांच सेंटीमीटर त्रिज्या लेकर प्रकार की सहायता से पहला चाप हम काट देंगे। इस चाप को बिंदु P नाम दे देंगे। कितनी है इसकी त्रिज्या? पांच सेंटीमीटर है। और इसी चाप को ये देखिए आगे तक बढ़ा देंगे। फिर हम बिंदु P पर प्रकार की नोक रखेंगे और फिर उसी चाप को ये हमने काट दिया ऊपर की ओर और इस कटान बिंदु को Q नाम दे दिया। अब हम देख रहे हैं कि यह चाप भी कितना सेंटीमीटर है, पांच सेंटीमीटर है। यानी हम ये देख रहे हैं कि O से P तो मिला हुआ है, P से Q को मिला देंगे, Q से R को मिला देंगे, तो यह जो एक समबाहु त्रिभुज प्राप्त होगा यह पांच सेंटीमीटर त्रिज्या का ही, ये देखिए पांच सेंटीमीटर लंबाई है तो पांच सेंटीमीटर सभी की त्रिज्या है, यानी यह भुजा OP वास्तव में PQ के बराबर है और PQ वास्तव में OQ के बराबर है और ये तीनों पांच सेंटीमीटर हैं। तो पांच सेंटीमीटर लंबाई का एक समबाहु त्रिभुज की रचना हो गई। तो हमने क्या किया, सर्वप्रथम एक किरण OA खींचते हैं। किरण OA पर OP बराबर पांच सेंटीमीटर त्रिज्या का एक चाप काटते हुए चाप को आगे की ओर बढ़ाते हैं। फिर देखिए OP बराबर पांच सेंटीमीटर है, बिंदु P से चाप पर एक और कटान बिंदु Q लेते हैं तो PQ की लंबाई भी पांच सेंटीमीटर है। Q को O से मिलाते हैं तो यह लंबाई भी पांच सेंटीमीटर है। OP, PQ और OQ तीनों को मापते हैं, तीनों पांच सेंटीमीटर लंबाई के प्राप्त होते हैं, अर्थात पांच सेंटीमीटर लंबाई के समबाहु त्रिभुज की रचना होती है। रचनाओं से संबंधित यह चैप्टर यहीं समाप्त होता है। धन्यवाद।